Hello everyone, welcome to Yes Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में नंबर आप 10 क्वेश्चन होंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोग इन 10 प्रश्नों में से 5 का जवाब अच्छे से दे, दे लेते हैं तो आप लोग की तैयारी अच्छी है, यानी आप लोग जॉब करने के लायक हैं। यदि आप लोग 2021 में जॉब करना चाहते हैं तो इन 10 प्रश्नों में से कम से कम 5 प्रश्न का उत्तर दीजिए सही सही। यदि आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे तो आसानी से ये क्वेश्चन बन, बन जाएंगे। फेवरेट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग को बता दूं, यह वीडियो एक सीरीज के रूप में आ रही है, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। यदि आप लोग जॉब चाहते हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग को डेली ऐसे ही क्विज आप लोग की वीडियो मिलती रहती हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग जरूर किसी क्वेश्चन का आंसर बनता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया गया था? आप लोग के सामने ऑप्शन है 1826, 1827, 1828 या 1829। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा जो भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं, आप लोग ध्यान रखना है। यदि आप लोग डे बाय डे वीडियो देखते जाएंगे तो आप लोग को कोई जॉब करने से नहीं रोक सकता है 2021 में। ये लिख के ले लीजिए। भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा 1829 में। भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया गया था? 1829 में, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीर्ति स्तंभ की रचना किसने की थी? कीर्ति स्तंभ की रचना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है कबीर महेश, मंडन, गोविंद या इनमें से कोई नहीं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी का क्वेश्चन है। वही क्वेश्चन उठाए गए हैं इस वीडियो में जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। कीर्ति स्तंभ की रचना किसने की थी? राइट आंसर हो जाएगा कवि महेश, यानी ऑप्शन ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। धातु का वह गुण जिससे उन्हें खिसक कर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है, ध्वनिक, आघातवर्धनीयता, उष्मीय या तन्यता। क्या होगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर? सभी लोगों से बनना चाहिए क्वेश्चन। और लास्ट में आप लोग जरूर बताएं कि इन 10 प्रश्नों में से आप लोग से कितने प्रश्न बने। हर क्वेश्चन का आप लोग को आंसर जरूर बताना है, चाहे सही हो चाहे गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन है तन्यता, ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, विकल्प में से कौन सा भिन्न है? इनमें जो ऑप्शन में दिया है इनमें से भिन्न कौन सा शब्द है? भूगोल, भौतिकी, रसायन या जीव। कौन सा भिन्न है? राइट आंसर हो जाएगा भूगोल। आप लोग को पता है भौतिक, रसायन, जीव जो है ये सब विज्ञान की शाखाएं हैं, तो आप लोग को पता है भूगोल जो है अलग इन, इनसे भिन्न है। ठीक है, ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंग्रेजी वर्णमाला में आपके बाएं से 17वां अक्षर कौन सा है?
ये क्वेश्चन रीजनिंग का है, आप लोग के लिए एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए है डाला गया है, जिसमें इसका आंसर आप लोग को सभी लोगों को कमेंट करके देना है। आप लोग को ज़्यादा टाइम लगे तो वीडियो को रोक लीजिए, लेकिन इसका आंसर सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। अंग्रेजी वर्णमाला में आपके बाएं से सत्रहवां अक्षर कौन सा होगा? ओ पी एम क्यू, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। वीडियो रोक लीजिए आप लोग, ज़्यादा टाइम लगे तो, और बन जाए तो अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। यदि आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हर क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिए। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? ऑप्शन है ईंट से, घास फूस से, लकड़ी से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ईंट से। किससे? सिंधु सभ्यता के जो घर है ईंट से बनाए जाते थे। अगला क्वेश्चन है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है वीर, महान योद्धा, श्रेष्ठ या कुलीन, या इनमें से कोई नहीं। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? श्रेष्ठ या कुलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख स्रोत क्या था? गोधन, भूमि या ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर हो जाएगा गोधन, यानी option A. Next question, Harappa का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? हड़प्पा का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोग स्क्रीन पे ऑप्शन दिख रहे हैं, पढ़िए और बताइए कि हड़प्पा का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच खतौली का युद्ध कब हुआ था? महाराणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच खतौली का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन है पंद्रह सौ अठारह, पंद्रह सौ सोलह, पंद्रह सौ सत्रह या पंद्रह सौ उन्नीस। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ अठारह, यानी ऑप्शन ए। तो ये रही आज की वीडियो, आई होप आप लोग को पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी अमेजिंग वीडियो पाने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।